हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मांग क्या होती है, मीनिंग ऑफ डिमांड, मांग सारणी, मांग टेबल क्या होता है, मांग वक्र, DEMAND CURVE क्या होता है। मांग को समझने से पहले हम एक उदाहरण लेते हैं कि गांव का एक किसान है, वह कार खरीदना चाहता है, परंतु उसके पास कार को खरीदने की पैसे नहीं है। तो यह किसान की इच्छा यानी डिजायर कहलाएगी। अब सपोज करते हैं कि किसान को, को, को 10 लाख की लॉटरी लग जाती है। अब किसान के पास का, कार को क्रय करने के लिए पर्याप्त साधन है, यानी कार को खरीदने के लिए उसके पास पैसे हैं। अब यह किसान की आवश्यकता यानी वांट कहलाएगी। अब उस पैसे को किसान जो है उस कार को खरीदने पर व्यय न करके एक घर खरीदने पे खर्च करता है, तो यह किसान की कार के लिए डिमांड नहीं होगी। डिमांड कब होगी? जब उस पैसे से यानी परचेजिंग पावर से किसान जो है एक कार खरीदता है, यानी उस पैसे को व्यय करने के लिए वह तैयार होता है, तो उसे हम कार की मांग कहेंगे। अब हम मांग को और अच्छे तरह से समझने के लिए अगर ये हम कहें कि भारत में कार की मांग 500 यूनिट है, तो क्या ये सही है? मांग को सही डिफाइन कर रहा है? नहीं, ये सही नहीं है, क्योंकि हम इसमें ये नहीं बता रहे हैं कि कितने कीमत वाली कार की मांग जो है 500 यूनिट है। तो अब हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। अगर हम ये कहें 5 लाख कीमत वाली कार की मांग भारत में 500 यूनिट है, तो क्या यह सही है? नहीं, ये भी नहीं सही है, क्योंकि हम ये नहीं बता रहे हैं कि ये एक महीने में कार की डिमांड 500 यूनिट है कि एक साल में है। तो अब इसको सही तरीके से कब कहा जाएगा? जब हम ये कहें भारत में एक वर्ष में 5 लाख कीमत वाली कार की मांग 500 यूनिट है। अब इसके आधार पे हम मांग की एक सही परिभाषा देखते हैं। मांग से हमारा अभिप्राय एक दी हुई वस्तु की विभिन्न मात्राओं से है जो उपभोक्ता एक बाजार में किसी दिए गए समय में विभिन्न कीमतों पर क्रय करेंगे। अर्थात मांग से तात्पर्य है कि वस्तु की विभिन्न कीमतों पर एक निश्चित समय में वस्तु की कितनी मात्रा बाजार में खरीदी जाती है, उसे हम क्या कहेंगे? मांग कहेंगे। मांग मांग होने के लिए किन तत्वों का होना आवश्यक है? मांग होने के लिए पाँच तत्वों का होना आवश्यक है, जो कि हमने उदाहरण में देखा है। पहले डिजायर होनी चाहिए, यानी वस्तु को प्राप्त करने की इच्छा होनी चाहिए। फिर परचेजिंग पावर होनी चाहिए, यानी वस्तु को क्रय करने के लिए पर्याप्त साधन होने चाहिए। तीसरा, उस साधन को खर्च करने की तत्परता होनी चाहिए, अर्थात willingness to use those means. चौथा है निश्चित कीमत होनी चाहिए, गिवन प्राइस। और पांचवा है निश्चित समय अवधि, गिवन टाइम पीरियड होना चाहिए। अब हम ये देखते हैं कि मांग सारणी अथवा मांग अनुसूची किसे कहते हैं। मांग सारणी अथवा अनुसूची किसी बाजार में एक निश्चित समय पर दिए हुए मूल्यों पर जितनी बिक्री होती है, यदि उसे एक सारणी के रूप में प्रस्तुत किया जाए तो वह मांग सारणी कहलाती है। या इसको सरल रूप से आप इस तरह समझ सकते हैं कि आप किसी बाजार में जा करके एक निश्चित समय में विभिन्न कीमतों पर वस्तु की कितनी मात्रा बेची जा रही है, अगर उसे आप एक सारणी के रूप में व्यक्त करें तो उसे क्या कहेंगे? मांग सारणी अथवा अनुसूची कहेंगे। जैसे इस उदाहरण में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कीमतें दिखाई गई हैं, विभिन्न कीमतों पर यह दिखाया गया है कि वस्तु की कितनी मात्राएँ खरीदी जा रही है। अगर इसको हम इस सारणी के रूप में व्यक्त कर रहे हैं तो ये क्या कहला रही है? मांग सारणी कहला रही है। मांग सारणी कितने प्रकार की होती है? मांग सारणी दो प्रकार की होती है, एक व्यक्तिगत मांग सारणी और दूसरी बाजार मांग सारणी। अब देखते हैं व्यक्तिगत मांग सारणी किसे कहते हैं। वस्तु की विभिन्न कीमतों पर किसी एक उपभोक्ता की वस्तु की मांग को बताने वाली सारणी को व्यक्तिगत मांग सारणी कहते हैं। अर्थात अगर हम केवल एक उपभोक्ता के संदर्भ में ये देखें कि विभिन्न कीमतों पर वह वस्तु की कितनी मात्राएँ क्रय करता है, उसे सारणी के रूप में अगर हम व्यक्त करें तो वह व्यक्तिगत मांग सारणी कहलाएगी। जैसे इस उदाहरण में हमने लिया है कि मान लीजिए कि कोई व्यक्ति ए है जिसकी आलू के प्रति आलू की विभिन्न कीमतों पर उसकी खरीदी गई मात्रा को दर्शाया गया है। यहाँ पर हम देख रहे हैं दस रुपये पे आलू की चार किलोग्राम खरीदारी हो रही है। आठ रुपये जब कीमत हो जा रही है तो अब ये उपभोक्ता पहले से अधिक मात्रा का क्रय करता है। इसी तरह हम देख रहे हैं जैसे जैसे कीमतें घटती जा रही हैं, उपभोक्ता पहले से अधिक आलू क्रय करता जा रहा है। इसे हम क्या कहेंगे? उपभोक्ता ए की व्यक्तिगत मांग सारणी। अब हम दूसरा देखेंगे कि बाजार मांग सारणी किसे कहते हैं। वस्तु की विभिन्न कीमतों पर समूचे बाजार की मांग को बताने वाली सारणी को बाजार मांग सारणी कहते हैं। अर्थात इसको और सरल ढंग से आप समझ सकते हैं कि जब हम एक उपभोक्ता के संदर्भ में अध्ययन कर रहे थे तो वह व्यक्तिगत मांग सारणी थी। जब हम किसी बाजार में समस्त उपभोक्ताओं की व्यक्तिगत मांग सारणी को जोड़ दें, योग कर लें, तो वो क्या कहलाएगा? बाजार मांग सारणी कहलाएगा। इसको हम इस तालिका द्वारा देख सकते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो उपभोक्ता हमने लिया है, उपभोक्ता ए और उपभोक्ता बी। उदाहरण में हमने आलू को ही लिया है कि जब आलू की कीमतें दस रुपये हैं तो उपभोक्ता ए की मांग चार किलोग्राम आलू है और उपभोक्ता बी की दो किलोग्राम है। तो ए और बी की जो यहाँ पे हम विभिन्न कीमतों पर मांग की मात्राओं को दिखा रहे हैं, ये व्यक्तिगत मांग सारणी हो गई। एक ए की मांग सारणी हो गई, दूसरी वाली बी की मांग सारणी हो गई। अब इनको जब हम योग कर देते हैं, यानी दस रुपये पर दोनों मिलकर के कितना खरीदते हैं, छः किलोग्राम खरीदते हैं। और अगर आलू के दो ही उपभोक्ता उस बाजार में है तो उस वहाँ पे बाजार मांग कितनी कहलाएगी, दस रुपये पे छः किलोग्राम। इसी तरह विभिन्न कीमतों पर अगर हम सारणी बना लें तो इसे हम कहेंगे बाजार मांग सारणी। अब हम देखते हैं कि मांग वक्र किसे कहेंगे। जब किसी वस्तु की विभिन्न मांग की मात्राओं और उनसे संबंधित मूल्यों को रेखा चित्र में प्रदर्शित किया जाता है तो इनसे निर्मित रेखा को मांग वक्र कहते हैं, अथवा मांग सारणी को का चित्रीय निरूपण ही मांग रेखा कहलाता है। अर्थात जो भी मांग सारणी आपके सामने उपलब्ध है, अगर उसे आप रेखा चित्र के रूप में प्रदर्शित कर दें तो उसे आप कहेंगे मांग वक्र। अब मांग वक्र को देखते हैं। मांग वक्र भी जिस तरह बाजार मांग सारणी मांग सारणी जिस तरह दो प्रकार की होती है, उसी तरह मांग वक्र भी दो प्रकार के होते हैं। फर्स्ट, व्यक्तिगत मांग वक्र, जैसे उस उदाहरण में हमने लिया था, तालिका में देखा था, दो उपभोक्ता लिया था हमने बाजार में, ए उपभोक्ता और बी उपभोक्ता। तो ए और बी का हमने जब ग्राफी प्रदर्शन किया है तो ये व्यक्तिगत मांग वक्र कहलाएँगे उपभोक्ता ए और उपभोक्ता बी का। और जब हमने इन दोनों की डिमांड को जोड़ करके संयुक्त रूप से इनकी डिमांड को विभिन्न कीमतों पर दर्शाते हुए एक मांग वक्र बनाया है तो उसे हम क्या कहेंगे? बाजार मांग वक्र कहेंगे। इसे आप देख सकते हैं कि उपभोक्ता ए और बी दोनों की मिलाकर के छः रुप दस रुपये कीमत पर डिमांड जो है वह कितनी है? छः किलोग्राम है। और जब छः रुपये कीमत हो जाती है घट करके तो दोनों संयुक्त रूप से कितनी डिमांड करते हैं? अट्ठारह किलोग्राम करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं छः रुपये पे आप देख सकते हैं कि ये एक की बी की डिमांड जो है वह आठ रुपये है और ए की डिमांड जो है वह दस रुपये है, दस किलोग्राम है, सॉरी रुपये नहीं, दस किलोग्राम है। तो इस तरह मिला करके बाजार मांग वक्र बन गया। अब अगले वीडियो में हम जो है पढ़ेंगे।